Hey guys, welcome back to another video, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले है Realme 7 Series के बारे में तो Realme 7 Series का नया budget smartphone 7 October को launch हो रहा है Realme 7i तो Realme 7i के सारे function और सारे specification के बारे में बात करेंगे अगर आपको Realme 7i के बारे में किस जानने में interested तो वीडियो को last time ज़रूर देखिए Let's start it तो बात करते है Realme i7 की, तो Realme i7 का जो main highlighting function लिकल के आता है वो है उसका 64 megapixel primary camera तो primary camera के साथ आपको मिल जाता है ultra wide lens जो 120 degree area को capture कर सकता है 7, 7 sentiment का micro lens और भी blue lens भी मिल जाएगा और ये decency photo खीज सकता है इसका picture जो 64 primary camera है उसका picture ratio 9,248 by 6,944 लिकल के आता है और इसका pixel size जो है वो 1.4 है और इसमें आपको super night mode भी देखने को मिल जाएगा तो अगली में highlighting functions की बात कर ले तो ये इसकी sleek design है और इसमें आपको decency design देखने को मिल जाती है और बात कर ले इसके प्रोसेसर की प्रोसेसर की बात करें तो आपको इसमें snapdragon 662 मिल जाता है जो snapdragon 662 टू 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 अक्टा कोवर पे बेस्ड है और वन पॉक एव सेवन थ्री पे बेस्ड है और अपर टू टू गीकाहर्स तक जा सकता है और इसकी आउन ताउजन पर रेटिंग निकलती ह 1,85,466 लिकल के आती है और इसका performance को बहुत ही जादा high तो नहीं है पर है एक बजट फोन के लिए ठीक ठाक सा है और बात कर लेते हैं इसके design की तो इसको आपको बहुत ही decent सी design देखने को मिल जाती है बात कर लें display की तो आपको इसमें 90 हर्ट का refresh rate के साथ 6.4 इंच का नहीं है पर इसके अंदर आपको full HD display मिल जाता तो बहुत अच्छी बात होती 90 हर्ड रिफ्रेश रेट के साथ पर यह इसके price कट करने के लिए इसका एट करिया गया है और बैटरी की बात कर ले तो आपको मिल जाती है 5000 mh की मेगा बैटरी जो 18 watt की quick charging को support करती है इससे आप 35 hour call पर बात कर सकते हैं और 13 घंटे लगातार गेम्स खिल सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को like कीजिए share कीजिए और आपको और mobile phones के बारे में जाना है तो चैनल को subscribe करके bell icon को दबा दीजिए बाई